Hello my friends, welcome to Adda247 Regulatory Bodies and SO channel. I'm your mentor Veer and I'm here with a very important and a very requested video. Thumbnail आप लोगों ने देख ही लिया है कि SEBI का डिटेल्ड नोटिफिकेशन आ चुका है, तो उस नोटिफिकेशन को हम डिटेल्ड मैनर में डिस्कस करेंगे। नोटिफिकेशन से रिलेटेड जितने भी एस्पेक्ट्स हैं, वो चाहे आपकी Important Dates हो, Syllabus हो, exam pattern, salary, age limit, qualification, सभी कुछ यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों। तो एंड तक बने रहना बहुत ज्यादा जरूरी है। आपकी जो भी क्वेरी हो SEBI related, do let me know in the comment section. तो चलिए दोस्तों, without wasting any time let's get started. But before starting our session guys, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो जल्दी से Adda247 ऐप डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि आपको बहुत सारा कंटेंट मिल जाता है फॉर फ्री। इसी के साथ साथ अगर आप हमारे किसी कोर्स में एनरोल करना चाहते हैं तो आपको ऐप के थ्रू डिस्काउंट भी मिलता है मैक्सिमम, और वो जब कब मिलता है, जब आप कोड यूज करते हैं Y581। इसी के साथ साथ दोस्तों आप ऐप के थ्रू अपने फेवरेट मेंटोर के साथ एंगेज भी कर सकते हैं, उनसे अपनी क्वेरी डायरेक्टली पूछा, पूछ सकते हैं। कैसे? देखिए, इस ऐप में अगर आप नीचे देखेंगे तो हमारा एक कम्युनिटी ग्रुप होता है। उस कम्युनिटी में आप अपने exam category, for example regulatory bodies में अगर आप जाते हैं तो यहाँ पे मेरा डेडिकेटेड ग्रुप मिल जाएगा, फाइनेंस बाय वीर सर। इसमें आप अपनी क्वेरी पोस्ट कर सकते हैं। मेरा जो डेली करंट अफेयर का कंटेंट होता है बैंकिंग एंड फाइनेंस रिलेटेड, वो यहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हैं, फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं बहुत सारा कंटेंट। इसके अलावा आप मेरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे भी मेरे साथ जुड़ सकते हैं दोस्तों। चलिए, एक छोटी सी लास्ट रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, जल्दी से अपने दोस्तों के साथ ये सेशन शेयर कर लो, क्योंकि SEBI का नोटिफिकेशन है भाई, छोटा मोटा वैकेंसी नहीं है, बहुत बड़ी वैकेंसी है, फाइनेंशियल मार्केट की सबसे बड़ी वैकेंसीज में से एक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं नोटिफिकेशन से। नोटिफिकेशन के एक एक पॉइंट को हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। आपकी जो भी क्वेरीज आती है दोस्तों, do let me know. Comment section open है, चैट बॉक्स ओपन है, do let me know, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों इस नोटिफिकेशन के रिगार्डिंग हम Important Dates के बारे में बात करेंगे। तो अगर आप Important Dates देखिए दोस्तों, तो सबसे पहले आपकी जो फॉर्म फिलिंग है वो जून इलेवेंथ को ओपन हो जाएगी। That means आज फॉर्म फिलिंग ओपन हो चुकी है और जून थर्टीएथ तक आप फॉर्म फिल कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपकी फॉर्म फिलिंग डेट्स हैं और आपका जो एग्जाम है वो तीन फेजेस में होता है, phase one, phase two and interview. और फेज वन, फेज टू की डेट्स यहाँ पे दी हुई है दोस्तों। फेज वन की डेट है जुलाई ट्वेंटी सेवेंथ और फेज टू की डेट है अगस्त थर्टी फर्स्ट। बाकी इंटरव्यू की date in the coming days वो हमें बता देंगे डेफिनेटली, ठीक है। बाकी स्ट्रीम वाइज यहाँ पे जैसे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जो IT stream है उसका एग्जाम जो है वो अलग होता है, कोडिंग बेस्ड एग्जाम होता है, तो उसकी डेट भी यहाँ पे अलग रखी गई है, ठीक है। तो वो यहाँ पे होने वाली है सितंबर फोर्टीन्थ को, ठीक है। तो एग्जाम डेट्स अंजलि आपके सामने आप देख सकते हैं, जुलाई ट्वेंटी सेवेंथ को फेज वन है एंड अगस्त थर्टी फर्स्ट को फेज टू है, ठीक है। तो नेक्स्ट चीज पे आते हैं दोस्तों, नंबर ऑफ वैकेंसीज के बारे में बात करते हैं। तो जो हमारी रिक्रूटमेंट है उसमें टोटल 97 वैकेंसीज यहाँ पे आई हैं और 97 वैकेंसीज में जो जर्नलिस्ट वैकेंसी है, जो कि सबसे ज्यादा हाइप्ड वैकेंसी रहती है, उसकी 62 वैकेंसीज यहाँ पे हैं दोस्तों। 62 वैकेंसीज कैटेगरी वाइज अगर आप देखेंगे तो जनरल यूआर कैटेगरी के अंडर 34, ओबीसी 14, एससी, एसटी, ईडब्ल्यूएस।
S seven one six respectively. ठीक है, अब यहाँ पे जर्नलिस्ट वैकेंसी के रिगार्डिंग बहुत सारे बच्चे क्वालिफिकेशन के रिगार्डिंग कंफ्यूज रहते हैं, तो मैं यहाँ पे आपकी बहुत सारी क्लैरिटी दूँगा दोस्तों, तो ध्यान से सुनना, कोई कंफ्यूजन मन में नहीं रखनी है। यहाँ पे देखो आपसे क्या मांगा गया है, यहाँ पे आपसे मांगी गई है मास्टर्स डिग्री, ठीक है, मास्टर डिग्री या पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा, दो साल का ये कोर्स होना चाहिए। अगर आपके पास एक बैचलर डिग्री है, मतलब अगर आप सपोज मैं आपको सिंपल एक एग्जांपल देता हूं, अगर आपने बीकॉम किया है, बीएससी किया है, तो आपको यहाँ पे मास्टर्स जरूरत पड़ जाती है। लेकिन दो बैचलर डिग्री ऐसी हैं जिनमें मास्टर्स डिग्री की जरूरत नहीं पड़ती। वो जो दो डिग्री हैं वो है आपकी आ, एक आपकी एलएलबी एलएलबी की डिग्री है, बैचलर डिग्री इन लॉ, और दूसरी है बैचलर डिग्री इन इंजीनियरिंग। यानी कि दोस्तों अगर मैं यहाँ पे बात करूँ, आपके पास या तो मास्टर्स हो, रियली सॉरी, या तो आपके पास मास्टर्स हो, मास्टर्स बोले तो आप एमएससी हैं, एमकॉम हैं, एमबीए हैं, जो भी आपने मास्टर्स किया है, एमए किया है, आप यहाँ पे एलिजिबल हो जाते हैं। आपने मास्टर्स किया है, you are eligible for this examination. इसके अलावा इसके अलावा एक और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी है कि अगर आप एक ग्रेजुएट हैं, किसमें आपके पास लॉ में डिग्री है, बैचलर डिग्री इन लॉ, यानी कि आपके पास एलएलबी है, ठीक है, या फिर आप बीटेक या बीई है, किसी भी किसी भी स्ट्रीम में, मैकेनिकल, आईटी, किसी भी स्ट्रीम में, प्रोडक्शन, जो भी, तो आप यहाँ पे एलिजिबल हो जाते हैं फॉर जर्नलिस्ट स्ट्रीम। ठीक है, तो ये दो आपके जर्नलिस्ट स्ट्रीम के रिगार्डिंग एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, या तो आपके पास मास्टर्स हो या आपके पास ग्रेजुएशन लेवल पे, ग्रेजुएशन लेवल पे सिर्फ ये दो डिग्री ही एलिजिबल है। इसके अलावा भी श्रीतम कुमार एमबीए फाइनेंस बिल्कुल एलिजिबल है, बिल्कुल एमबीए बोले तो मास्टर्स, और मास्टर्स के हिसाब से एमबीए फाइनेंस एलिजिबल है। एमबीए फाइनेंस हो, एमबीए एचआर हो, जो भी आपने किया है एलिजिबल है, मास्टर्स मतलब एलिजिबल, ठीक है। लेकिन अगर आप बैचलर देखना चाहते हो तो बैचलर में सिर्फ दो डिग्री एलिजिबल होंगी, एक बीटेक और एक एलएलबी, ठीक है। ये छोटा सा मुझे आपको पॉइंट बताना था। इसके अलावा अगर आप सॉरी गाइस, इसके अलावा अगर आप चार्टेड अकाउंटेंट हैं, कंपनी सेक्रेटरी हैं, कॉस्ट अकाउंटेंट हैं, सीएफए हैं, तो भी आप यहाँ पे जर्नलिस्ट स्ट्रीम के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। तो यानी कि जो हमारा क्लासिफिकेशन था, तो एक थर्ड डिग्री और अलाउ हो जाती है, which is chartered accountant, company secretary, CFA and cost accountant. तो ये भी एलिजिबल हो जाते हैं हमारी जर्नलिस्ट स्ट्रीम के लिए, जो कि ज्यादातर बच्चे जो हैं वो जर्नलिस्ट स्ट्रीम के लिए अप्लाई करते हैं।
तो this was about the educational qualification दोस्तों। कोई एक्सपीरियंस, कोई वर्क एक्स यहाँ पे नहीं मांगा गया है। Freshers can apply, freshers can apply, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आते हैं दोस्तों लीगल। तो लीगल स्ट्रीम की यहाँ पे पाँच वैकेंसीज हैं। लीगल स्ट्रीम एक सेपरेट स्ट्रीम है, उसकी यहाँ पे पाँच वैकेंसी है। उसमें आपके लिए थोड़ा सा यहाँ पे कैच है, जो मैंडेटरी क्वालिफिकेशन है वो है यहाँ पे एलएलबी उन्होंने मांगा है। उसके अलावा एक डिजायरेबल एक्सपीरियंस मांगा गया है। अब ये डिजायरेबल एक्सपीरियंस क्या है दोस्तों, आगे जब मैं आपको इंटरव्यू फेस के बारे में बताऊँगा तो आपको हेल्प लगेगी कि अगर आप डिजायरेबल मतलब अगर आपके पास है तो अच्छा है, अगर नहीं है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ऐसा जरूरी नहीं है कि आपके पास एक्सपीरियंस हो ही हो, लेकिन हाँ इंटरव्यू में पंद्रह में से तीन मार्क्स आपको तब मिलेंगे जब आपके पास ये डिजायरेबल एक्सपीरियंस होगा। बाकी जो बारह मार्क्स का जो इंटरव्यू है अभी मैं आपको आगे दिखाऊँगा तो वो डिजायरेबल क्वालिफिकेशन के बेसिस पे मिलेगा। अगर आपके पास डिजायरेबल क्वालिफिकेशन नहीं है तो आप कोई बात नहीं, एग्जाम तब भी दे सकते हो। सिंपल सी है, अगर आप एक लॉ ग्रेजुएट हैं, आपने दो साल एज एन एडवोकेट काम किया हुआ है तो आप दोनों क्राइटेरिया फुलफिल करते हैं। अगर आपने दो साल दो साल काम नहीं किया है मिनिमम, तो आप पहला वाला क्राइटेरिया फुलफिल करते हैं, आप फॉर्म भर दीजिए, आप एग्जाम क्रैक कर सकते हैं, ठीक है। This is desirable, this is mandatory, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, देन आपका इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में इस बार काफी अच्छी नंबर ऑफ वैकेंसीज। आप बहुत सारे बच्चे कहते हैं सर चौबीस वैकेंसी का आप बहुत अच्छे बोलते हो। दोस्तों रेगुलेटरी बॉडीज में ये बहुत अच्छा नंबर माना जाता है क्योंकि these are the top notch job in the country. तो ऐसी जो कंट्री, ऐसी जो जॉब्स होती हैं वहां पे नंबर ऑफ वैकेंसीज हमेशा कम ही रहती है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के रिगार्डिंग आपका bachelor degree in engineering in any branch, और आपने कोई और बैचलर डिग्री लिया है लेकिन फिर आपने मास्टर्स किया है, मास्टर्स किस में किया है, कंप्यूटर साइंस में किया है या आईटी में किया है, तो आप एलिजिबल हो जाते हैं। तो आपका स्पेशलाइजेशन जो मास्टर्स में हो वो या तो कंप्यूटर साइंस में हो या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में हो, तो आप एलिजिबल हो जाते हैं। या तो देखो सिंपल अगेन यहाँ पे भी क्राइटेरिया, बच्चे क्योंकि कंफ्यूज रहते हैं तो उस कंफ्यूजन को दूर करते हैं। जो आईटी स्ट्रीम है दोस्तों, आईटी स्ट्रीम में या तो आपके पास बीटेक हो, बीई हो, तो आप एलिजिबल हो, तो आप एलिजिबल हो जाते हो। इसके अलावा आपके पास सपोज बीएससी है, बीकॉम है, लेकिन आपने मास्टर्स किया हुआ है, मास्टर्स किसमें, कंप्यूटर साइंस में या आईटी में, तो आप एलिजिबल हो जाते हो आईटी पोस्ट के लिए। तो दिस इज द क्राइटेरिया. चलिए दोस्तों आगे चलते हैं। फिर रिसर्च स्ट्रीम है, then there is electrical stream and then there is official language stream. Qualification आप चेकआउट कर सकते हैं, बहुत ज्यादा डिटेल में यहाँ पे दी हुई है, ठीक है। तो ये तो थी देखो दोस्तों आपकी नंबर ऑफ वैकेंसीज और उनके रिगार्डिंग क्या क्वालिफिकेशन अपने को चाहिए। आप एक बार नोटिफिकेशन चेकआउट कर सकते हो, कोई भी डाउट आए तो आप हमारे कमेंट सेक्शन में या चैट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हो, ठीक है।
इसके अलावा एक डाउट जो बहुत ज्यादा बच्चों के मन में आता है, सर मैं एक फाइनल ईयर स्टूडेंट हूं, एक फाइनल ईयर स्टूडेंट हूं, क्या मैं फॉर्म फिल कर सकता हूं, क्या मैं ये एग्जाम दे सकता हूं? तो जी हाँ, यहां पे बहुत ही स्पेसिफिकली मेंशन्ड है, candidates who have appeared for the final examination में ये हाईलाइट जरूर करूंगा, candidates who have appeared for the final examination are eligible, are eligible to appear for phase 1, phase 2 and phase 3। मतलब आप पूरे रिक्रूटमेंट प्रोसेस को अपीयर कर सकते हो, लेकिन फाइनल आपके पास मार्कशीट आ जानी चाहिए, फाइनल मार्क्स आपके पास आ जाने चाहिए अगर आप सेलेक्ट हो जाते हो। ठीक है, आपको सारे डॉक्यूमेंट सबमिट करने होंगे अपनी क्वालिफिकेशंस के। ठीक है, तो ये एक इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया कि फाइनल ईयर स्टूडेंट्स जो कि अपना रिजल्ट दे चुके हैं या जिनका रिजल्ट अवेटेड है, वैसे जुलाई अगस्त में सारे रिजल्ट्स लगभग आ ही जाते हैं, कुछ यूनिवर्सिटीज के थोड़े बाद तक आते हैं, तो कोई बात नहीं, अगर आपका फाइनल सिलेक्शन से पहले आपका रिजल्ट आ जाता है तो आप इस एग्जाम को अपीयर कर सकते हैं। This is a very important update for fresh graduates जो फाइनल ईयर में होते हैं, उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है। ठीक है, तो ये नोट नंबर 4 याद रखना, कोई भी आपका फ्रेशर कैंडिडेट है, दोस्त है जो फाइनल ईयर में है, जिसका रिजल्ट अवेटेड है, वो ये फॉर्म फिल कर सकता है अगर वो ऊपर की क्वालिफिकेशन फिल करता है जो कि हमने अभी डिस्कस की थी। ठीक है, इसके अलावा एक बार एज लिमिट के टर्म्स में और है दोस्तों कि आपकी एज लिमिट जो है वो 21 से लेके 30 इयर्स के बीच में होनी चाहिए। और इसका क्राइटेरिया क्या है कि आप अप्रैल 1 1994 के बाद बॉर्न होने चाहिए, ठीक है, और मार्च 31 2024 को आपकी एज 30 क्रॉस नहीं होनी चाहिए। ठीक है, तो एज को आइडेंटिफाई करने के दो क्राइटेरिया हैं, 21 साल के हो गए हो तो पता कर लो कि 1 अप्रैल 1994 के बाद बॉर्न हुए हो तो ठीक है, और 30 साल के नहीं हुए होने चाहिए मार्च 31 2024 को। अगर कोई कैंडिडेट 30 क्रॉस कर गया है इस डेट को तो ही इज नॉट एलिजिबल. तो एज लिमिट के टर्म्स में ये यहाँ पे रेस्ट्रिक्शंस है। ठीक है, चलिए दोस्तों अब आगे चलते हैं। हाँ, बाकी यहाँ पे कैटेगरी वाइज देखो रिलैक्सेशन मिलता है। ठीक है, OBC, SC, ST category, OBC को रिलैक्सेशन तब मिलता है जब कैंडिडेट एक नॉन क्रीमी लेयर हो। ठीक है, नॉन क्रीमी लेयर होना चाहिए, तो यानी कि यहाँ पे इनकम सर्टिफिकेट चाहिए होता है। ठीक है, तो that is the important thing कि आपके पास एक एक लेटेस्ट जो है आपका इनकम सर्टिफिकेट होना चाहिए जो कि आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम लगेगा। बाकी यहाँ पे अगर हम बात करें एससी एसटी कैंडिडेट्स के लिए 5 ईयर एज रिलैक्सेशन है, ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए 3 ईयर एज रिलैक्सेशन है। उसके अलावा ex serviceman and other categories के लिए भी यहाँ पे फर्दर रिलैक्सेशन हैं। ठीक है, तो आप यहाँ पे एक बार चेकआउट कर सकते हो। नेक्स्ट चलिए आगे आते हैं।
अब आ जाते हैं एग्जामिनेशन के ऊपर। अंजलि पूछ रही है सर आपका क्लास SEBI का क्लास डेली होगा? डेफिनेटली अपना क्लास बहुत ही जल्दी रेगुलर होगा, यूट्यूब पे भी रेगुलर होगा और अपने पेड पेड कोर्स में तो चल ही रहा है। पेड कोर्स में अपना क्लास मतलब रेगुलरली चल ही रही है, so no worries about that. Paid course में टाइम बाउंड मैनर में आपको प्रैक्टिस भी करा दी जाएगी और आपका कंटेंट भी कवर करा दिया जाएगा। ऑलमोस्ट अपना तो कवर ही हो चुका है <laughs> तो वी आर ऑल सेट। अब मोड ऑफ सिलेक्शन की बात करें तो आपका एग्जामिनेशन जो है दोस्तों वो तीन फेजेस में होता है। सबसे पहले एक फेज वन होती है जो कि क्वालिफाइंग इन नेचर है, ठीक है। Phase one is qualifying in nature. Then phase two basically ये वो स्टेज है जहां पे आपको ज्यादा से ज्यादा एफर्ट्स लगाने हैं, and then there is interview. Her stream का एग्जाम थोड़ा सा डिफरेंट है, वो मैं अभी आपको दिखा दूंगा तो आपको और इजीली आइडिया लग जाएगा कि किस स्ट्रीम का एग्जाम किस तरह से है। तो चलिए डायरेक्टली मोड ऑफ एग्जाम पे आते हैं। मैंने जो पहली स्टेज बोली है that is qualifying in nature, तो थोड़ा सा इसके बारे में जानते हैं, ठीक है। तो आपको जो फर्स्ट एग्जाम है वो है फेज वन का एग्जाम जो कि ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ जुलाई को है, जो हम डिस्कस कर चुके थे। अभी जो फेज वन का ऑनलाइन एग्जामिनेशन है, ऑनलाइन मतलब कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होता है। इसमें दो पेपर होते हैं आपके, एक होता है पेपर वन, एक होता है paper two. Paper one is compulsory for all streams. आप किसी भी स्ट्रीम से हैं, आप आईटी से हैं, आप जर्नलिस्ट से हैं, आप ऑफिशियल लैंग्वेज से हैं, आप इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से हैं, आप किसी भी स्ट्रीम से हैं, paper one is compulsory for all the stream. और इसमें आपके चार सब्जेक्ट्स होते हैं, general awareness, quants, reasoning and English, ठीक है। इस पेपर में आपका जो पेपर होता है सौ मार्क्स का होता है, इसमें बेसिकली फिफ्टी क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है, और सिक्सटी मिनट्स का ये पेपर होता है। लेकिन यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट थिंग इज कि फेज वन का ये जो पेपर है इसमें आपको सौ में से थर्टी मार्क्स लाने होते हैं, थर्टी से ज्यादा मार्क्स लाने होते हैं और आपके पेपर वन की कट ऑफ क्वालिफाई हो जाएगी। बहुत सारे बच्चे इस कंफ्यूजन में रहते हैं कि सर यहाँ पे चार सेक्शन है, यहाँ पे चार सेक्शन है क्या, तो हर सेक्शन की अलग से कट ऑफ होगी? नहीं, पेपर वन की कट ऑफ होती है मिला के सौ मार्क्स में से तीस मार्क्स से ज्यादा आपको लाने होते हैं, दैट इज इट, ठीक है। इसके बाद आपका पेपर टू भी होता है, बैक टू बैक एक के बाद एकदम तुरंत पेपर टू हो जाएगा आपका। तो जर्नलिस्ट स्ट्रीम का पेपर हो या फिर अदर स्ट्रीम्स का पेपर हो, ठीक है। जर्नलिस्ट स्ट्रीम में यहाँ पे छह सब्जेक्ट्स होते हैं, commerce, accountancy, management, finance, costing, companies act and economics. सुनने में सात लग रहे हैं लेकिन छह कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी हम एक ही काउंट करते हैं, ठीक है। तो इनमें से फिर अगेन फिफ्टी क्वेश्चंस होते हैं, हर क्वेश्चन दो मार्क्स का होता है, ठीक है। चालीस मिनट का ये पेपर होता है, जर्नलिस्ट स्ट्रीम की बात कर रहा हूं, ठीक है। और यहाँ पे आपको फोर्टी मार्क्स से ज्यादा लाने होते हैं, फोर्टी मार्क्स से इस पेपर में ज्यादा लाने होते हैं, तो आप नेक्स्ट फेज के लिए क्वालिफाई कर जाओगे। इसके अलावा दोस्तों आपको एक ओवरऑल कट ऑफ भी क्लियर करनी होती है, जो कि होती है आपकी फोर्टी परसेंट, यानी कि अस्सी मार्क्स आउट ऑफ टू हंड्रेड।
अगर आप एक जनरल स्ट्रीम के कैंडिडेट हो तो आपको 30 मार्क्स से ज्यादा पेपर वन में लाने हैं, 40 मार्क्स से ज्यादा पेपर टू में लाने एंड ओवरऑल मिला के 80 मार्क्स से ज्यादा लाने हैं फेज वन में, आप नेक्स्ट फेज के लिए क्वालिफाई कर जाओगे। यानी कि अगर आपके 81, 82, 83 कुछ भी मार्क्स आते हैं, 90, 100, 120 जो भी आ रहा है, 80 मार्क्स से ऊपर मतलब you will qualify for the phase two. यहाँ पे कोई मेरिट लिस्ट नहीं बनती, ये इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया है। तो phase one is qualifying in nature, I think अब आपको समझ में आ गया होगा। इसी तरह बाकी जो स्ट्रीम्स होते हैं उनके ऑब्जेक्टिव बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं फेज वन में और सेम क्राइटेरिया यहाँ पे रहता है, ठीक है। So this is about the phase one. अब आते हैं दोस्तों फेज टू के ऊपर। फेज टू का दोस्तों जो अगेन पेपर वन है, ये भी अगेन ऑनलाइन बेस्ड पेपर है जो कि आपका थर्टी फर्स्ट अगस्त को होगा, सारी स्ट्रीम का एक्सेप्ट आईटी, ठीक है। तो वो जो एग्जाम होगा वो आपका पेपर वन, यहाँ पे अगेन एक डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश पेपर है जिसमें तीन क्वेश्चंस आते हैं, एक ऐसे आता है, एक प्रेसी राइटिंग आती है और एक रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन आता है, ठीक है। तीन क्वेश्चन होते हैं, हंड्रेड मार्क्स के होते हैं, सिक्सटी मिनट्स आपके पास होते हैं। इस पेपर में भी आपको मिनिमम थर्टी परसेंट मार्क्स लाने ही होते हैं और इस पेपर की वेटेज क्या है वो वन थर्ड है। इसको मैं अभी आपको थोड़ी देर में बताऊंगा ये वेटेज का क्या मतलब है, ठीक है। फिर अगर आप देखो पेपर टू, इसके जस्ट बाद आपका पेपर टू होता है जिसमें आपकी जनरल स्ट्रीम होती है और जनरल स्ट्रीम में वही जो हमारे फेज वन वाले सब्जेक्ट्स हैं वही कैरी फॉरवर्ड होते हैं। लेकिन इस बार जो यहाँ पे चेंज देखने को दिए देखा गया है दोस्तों वो है टाइम लिमिट। पहले ये 40 मिनट्स होती थी, अब ये 90 मिनट्स हो गई है। मार्क्स मैक्सिमम मार्क्स 100 है। तो इसका क्या मतलब है? देखो इसका दो इंटरप्रिटेशन हो सकती है। एक ये कि यहाँ पे नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो है वो बढ़ सकते हैं, नंबर ऑफ क्वेश्चंस ज्यादा आ सकते हैं। दूसरा ये कि पेपर का जो डिफिकल्टी लेवल है वो शायद और बढ़ सकता है, मतलब डिफिकल्टी लेवल नहीं कहूंगा, पेपर जो है शायद थोड़ा सा न्यूमेरिकल ओरिएंटेड और ज्यादा हो जाए मे बी, क्योंकि न्यूमेरिकल्स ओरिएंटेड देखने से लग रहा है, या फिर नंबर ऑफ क्वेश्चंस यहाँ पे बढ़ जाए। सो दोनों ही केस में कुछ भी बनता है तो we will see to it, no worries about that, ठीक है। इस पेपर में भी आपको मिनिमम 40% मार्क्स लेने होते हैं और इसकी जो वेटेज होती है वो टू थर्ड होती है। ये था आपका जर्नलिस्ट के लिए। लीगल स्ट्रीम का जो पेपर होता है वो थोड़ा सा डिफरेंट होता है। लीगल स्ट्रीम में क्या होता है, 70 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आते हैं एंड 30 मार्क्स का डिस्क्रिप्टिव राइटिंग पेपर होता है जिसमें तीन क्वेश्चन का आपको आंसर करना होता है, ठीक है। Three descriptive questions of 10 marks each on subject specialisation, मतलब आपका लीगल स्ट्रीम में 70 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस, ठीक है, और 30 जो है डिस्क्रिप्टिव, मतलब 30 मार्क्स का डिस्क्रिप्टिव राइटिंग पेपर होता है। ये भी अगेन कंप्यूटर बेस्ड होता है, पेन पेपर टाइप नहीं होता, ठीक है। दोनों के लिए 60-60 मिनट्स होते हैं। इस पेपर की कट ऑफ भी 40% and two third is the weightage. अब ये वेटेज का क्या चक्कर है, वेटेज का चक्कर मैं आपको बताता हूं। देखिए जब आपकी मेरिट लिस्ट बन रही होगी ना तो पहले देखा जाएगा कि आपने मिनिमम 30 मार्क्स लिए, हाँ लिए, 40 मार्क्स लिए, हाँ लिए। अब आपका देखा जाएगा कि सपोज आपके इस पेपर में कितने मार्क्स आए, आपके पेपर में मार्क्स आए सपोज 60 और यहाँ पे आपके कितने मार्क्स आए 70। तो आपकी जो टोटल जब मेरिट लिस्ट बन रही होगी तो उसमें इसको वेटेज दी जाएगी वन थर्ड, और इसको वेटेज दी जाएगी टू थर्ड। तो ये कितना हो गया, ये आपका हो गया वन थर्ड यानी कि ट्वेंटी मार्क्स, और ये कितना हो गया, ये हो गया आपका, अ, one forty divided by three approximately, अगर हम देखें फिफ्टी या, अ, फोर्टी सिक्स मार्क्स के अप्रोक्सीमेटली ये हो गया। अरे चल नहीं रहा, फोर्टी सिक्स, तो कुल मिला के आपके sixty six point six six percent marks बने। So this is the criteria कि आपके जो फाइनल जो लिस्ट बनती है, उस फाइनल जो मार्क्स बनते हैं फेज टू के, वो इस तरह से बनते हैं, ठीक है। So this is the criteria, okay. तो अब हम आते हैं, I think आपको ये फेज टू का पैटर्न भी समझ में आ गया होगा, कट ऑफ का क्राइटेरिया भी पता लग गया होगा। थोड़ा सा फेज टू की लास्ट टाइम की अगर मैं कट ऑफ की बात करूं दोस्तों, तो जो जनरल स्ट्रीम का दो हज़ार बाईस में जो पेपर हुआ था, I think hundred percent sure नहीं हूं, but it was I think around sixty four percent के, sixty four point something was the cut off, if I am correct, एक बार चेक करना पड़ सकता है मुझे। और लीगल स्ट्रीम की जो दो हज़ार तेईस में कट ऑफ थी, that was somewhere around sixty five marks, ठीक है। तो ये आपके प्रीवियस ईयर कट ऑफ है फेज टू की। कट ऑफ इस बार भी कहीं ना कहीं इसी के आसपास रहेंगी, सिक्सटी सिक्सटी फाइव के बेसिस पे। बाकी पेपर का लेवल देखते हैं क्या आता है, उसके बेसिस पे थोड़ा माइनर ऊपर नीचे प्लस माइनस थ्री मार्क्स या चल सकता है, ठीक है, कि सिक्सटी फोर प्लस माइनस थ्री तो या सिक्सटी फाइव प्लस माइनस थ्री, तो पेपर के लेवल के ऊपर थोड़ा सा रहता है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। तो this was about phase two. अच्छा हाँ, IT stream के लिए क्या है, हमारा पेपर अलग से होगा, सितंबर में होगा, चौदह सितंबर को हमारा पेपर होगा फेज टू का, and that paper would be entirely coding based, वो कोडिंग बेस्ड एग्जाम होगा, ठीक है। तो हमने यहाँ पे तीन स्ट्रीम के बारे में डिटेल में डिस्कशन कर लिया, journalist stream, legal stream as well as IT stream. इनके पेपर कैसे रहने वाले वो मैंने आपको बताया। Paper one would be common for all और पेपर टू एज पर स्ट्रीम थोड़ा सा वेरिएशन वहां पे आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। इसी तरह रिसर्च स्ट्रीम का यहाँ पे एक डिस्क्रिप्टिव एग्जाम होगा, ठीक है। ऑफिशियल लैंग्वेज का भी यहाँ पे पूरा डिटेल में इन्होंने दिया हुआ है कि किस तरह का पेपर रहेगा, तो आप एक बार चेकआउट कर सकते हैं। बाकी मार्किंग कैसे होगी वो मैंने आपके साथ डिस्कस कर लिया, ठीक है। तो जो बच्चे फेज टू में मेरिट में सबसे ऊपर आएंगे तो वन इस टू की वन इस टू थ्री की रेशो में उनको इंटरव्यू में कॉल किया जाएगा। तो एक फाइनल कट ऑफ भी बनती है। यहाँ पे ऐसा नहीं है फेज वन की तरह कि सारे बच्चे फेज टू में क्वालिफाई कर गए और उसके बाद जो फेज टू में एक कट ऑफ क्लियर करी तो वो सारे के सारे इंटरव्यू में आ गए। नहीं, जो टॉप होंगे सारे पैरामीटर्स मीट करने के बाद टॉप वन इस टू थ्री की रेशो में जो कैंडिडेट्स होंगे उनको इंटरव्यू के लिए कॉल किया जाएगा, ठीक है। तो इंटरव्यू यहाँ पे एक फाइनल पैरामीटर होता है, ओके। अब आपकी जो फाइनल मेरिट लिस्ट बनती है वो बनती है फेज टू मार्क्स से। फाइनल मेरिट लिस्ट जो होती है उसमें phase two marks plus interview marks. अब ये जो फेज टू मार्क्स है इनको एवरेज आउट किया जाता है ऑन ए स्केल ऑफ 85, ठीक है। सपोज आपके 66.6 मार्क्स थे आउट ऑफ 100, तो 85 में से कितने बनते हैं वो यहाँ पे स्केल आउट किया जाएगा, ठीक है। फिर इंटरव्यू में आपके 15 मार्क्स का इंटरव्यू होता है और आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट बनती है कि 85 में से आपके जो स्केल आउट होके सपोज ये 66 बन जाता है, 54 पॉइंट समथिंग, प्लस इंटरव्यू में आपको 10 मार्क्स मिले, तो ये जो ओवरऑल मार्क्स जो आपके बने उसके बेसिस पे फाइनल मेरिट लिस्ट बनती है और एज पर वैकेंसीज सिलेक्शन हो जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे थोड़ा सा कैच है कुछ इस, कुछ स्पेसिफिक वैकेंसीज के लिए जो मैंने बताया था इनिशियली, ठीक है, कि इंटरव्यू जो है वो उसकी वेटेज जो है मतलब अगर जो आपका पंद्रह मार्क्स का जो इंटरव्यू है दो स्ट्रीम्स के लिए, कौन सी, एक लीगल स्ट्रीम, क्योंकि यहाँ पे भी डिजायरेबल क्वालिफिकेशन मांगी गई थी, पूछा गया था ना कि आपका दो साल का एक्सपीरियंस है कि नहीं है, और एक इंजीनियरिंग स्ट्रीम के लिए भी यहाँ पे इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग इसकी स्ट्रीम के लिए भी यहाँ पे एक क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस मांगा गया है। तो अगर आपके पास क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस है तो इंटरव्यू के 15 मार्क्स में से 3.7 मार्क्स जो है वो वेटेज दी गई है आपके डिजायरेबल क्वालिफिकेशन को, और 11.25 वेटेज दी गई है आपके इंटरव्यू को जो एक्चुअली होगा। तो यानी कि अगर आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस था सपोज लीगल के केस में, तो आपको ये 3.75 मार्क्स फ्री में मिल जाएंगे। इसके अलावा 11.25 मार्क्स में से आपका इंटरव्यू मार्किंग होगी, तो आपका 15 में से सपोज 11 में से आपको मिलते हैं 9, तो आपके मार्क्स कितने हो गए 12.75। तो इनको आपके फेज टू मार्क्स से जोड़ दिया जाएगा on the scale of 85 and आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट बन जाएगी। मधुस्मिता पॉल पूछ रही है, sir what are the implications of extended time of 90 minutes, more weightage on numericals. Madhusmita देखो, अब यहाँ पे दो चीजें हो सकती हैं, या तो नंबर ऑफ क्वेश्चंस बढ़ सकते हैं या थोड़े से न्यूमेरिकल्स बढ़ सकते हैं, who knows, मतलब अभी हमें कुछ नहीं पता है, तो हम अपने एग्जाम को हर पर्सपेक्टिव से तैयार करेंगे। देखिए वैसे भी पहले भी न्यूमेरिकल ज्यादा आते थे, या थोड़ा सा हो सकता है थोड़े लेंदी न्यूमेरिकल्स भी हमें देखने को मिल सकते हैं कि पहले जो है बहुत ही सिंपल, जैसे फाइनेंशियल रेशो में आपसे करंट एसेट पूछ लिया जाता था और आपसे करंट सॉरी करंट रेशो पूछ लिया जाता था और करंट एसेट और लाइबिलिटी दिया होता था। इतने सिंपल न्यूमेरिकल भी पूछे गए हैं, सिंपल फॉर्मूला बेस, बस आपको वैल्यू रखनी है और कैलकुलेशन विद इन फ्यू सेकंड्स हो जाती है। तो शायद अब वो लेवल ना रहे, अब आपको थोड़ा सा बेहतर लेवल देखने को मिले। हो सकता है आपसे पहले करंट एसेट एक बैलेंस शीट दे दे, उसमें से आपको पहले करंट एसेट्स आइडेंटिफाई करने पड़े, करंट लाइबिलिटीज आइडेंटिफाई करने, कैलकुलेट करनी पड़े और उसके बेसिस पे फिर आपको करंट रेशो आइडेंटिफाई करना पड़े। तो इस तरह से आपको कुछ क्वेश्चंस देखने को मिल सकते हैं, थोड़े से लेंदी, जो थोड़े से कैलकुलेटिव हो। तो या तो अगर नंबर ऑफ क्वेश्चंस नहीं बढ़ते तो क्वेश्चंस लेंदी रहेंगे जिनको रीड करने में टाइम लगता है, अदरवाइज नंबर ऑफ क्वेश्चंस बढ़ेंगे। तो this would be the implication. Paper का ओवरऑल लेवल तो मुझे नहीं लगता कि बहुत ज्यादा डिफिकल्ट होगा। Sir where will be the interview held?
ठीक है प्रांशु, इस क्वेश्चन को हम तब लेंगे जब वहां तक पहुंचेंगे। <laughs> रीजन बीइंग अभी हमको फोकस करना चाहिए फेज वन फेज टू पे। वैसे मुंबई में आपके इंटरव्यू होंगे, ठीक है, मैंने बता दिया, बट फिर भी अभी आपको फोकस करना चाहिए फेज वन को कैसे क्वालिफाई करना है, फेज टू को कैसे क्वालिफाई करना है। एंड प्रेटी श्योर कि आप वहां पे जरूर पहुंचेंगे, ठीक है, कि आपको इंटरव्यू जरूर पहुंचे। That's my request from the God as well, ठीक है। बट द थिंग इज कि उस चीज को अभी फोकस मत करो, अभी फोकस करो आपको फेज वन कैसे क्वालिफाई करना है, फेज टू कैसे क्वालिफाई करना है, ठीक है। इसके अलावा पे स्केल के बारे में अगर मैं बात करूं, देखो दोस्तों पे स्केल के बारे में मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ है, पुराना वीडियो है। मैं नया वीडियो इसलिए नहीं बना रहा क्योंकि देखो 2022 के बाद जर्नलिस्ट स्ट्रीम के कैंडिडेट्स ने ज्वाइन नहीं किया, ठीक है, जर्नलिस्ट स्ट्रीम के, क्योंकि 2022 में जर्नलिस्ट स्ट्रीम का एग्जाम हुआ था और मेरी जो स्टूडेंट थी उसकी मैंने सैलरी स्लिप आप लोगों के साथ शेयर भी की थी, ठीक है। तो इवन SEBI की अगर आप देखो SEBI सैलरी स्ट्रक्चर, तो आपको वहां पे SEBI ने जो नए फ्रेशर जो कैंडिडेट्स हैं उनकी सैलरी स्लिप SEBI की वेबसाइट पे मिल जाएगी। सैलरी स्लिप तो नहीं, उनकी ग्रॉस सैलरी कितनी है, तो अगर आप देखोगे उनके जो सैलरी अराउंड होती है वो अराउंड 94,000 के आसपास होती है। उसके ऊपर अगर हम देखें अलाउंसेज होते हैं थर्टी फोर्टी थाउजेंड के, तो उनकी जो net salary take home cash component जो रहता है वो लगभग one lakh twenty thirty thousand के आसपास रहता है। मुंबई के अंदर उनकी पोस्टिंग रहती है, ठीक है। तो it is a very good job for a fresher to start with. बाकी मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, आप चेकआउट कर सकते हैं हमारे चैनल पे। जस्ट आपको you need to post SEBI grade A salary, ठीक है, उसमें आपको डिटेल में अलाउंसेस वगैरह मिल जाएंगे। तो बाकी यहाँ पे देखो मेंशन किया हुआ है, अगर आप अकोमोडेशन के बिना आपकी जो सैलरी रहेगी वो अप्रॉक्सीमेटली 1,55,000 रहेगी, और without accommodation it would be with accommodation it would be 1,16,000 and without accommodation it would be 1,55,000 and there would be other benefit जो मैंने डिटेल में शेयर किए हैं। तो मुझे नहीं लगता कि अब वो यहाँ पे डिस्कस करनी चाहिए, क्योंकि अब हमारा फोकस होना चाहिए सैलरी पे नहीं, इस सैलरी स्लिप पे अपना नाम कैसे आएगा, हमें वो मेहनत करनी है, हमें अब अपनी प्रिपरेशन पे ध्यान देनी है। तो देखो दोस्तों डिटेल्ड मैनर में इस नोटिफिकेशन से रिलेटेड जितनी भी क्वेरीज हो सकती थी, आई होप इस वीडियो में मैंने सभी आंसर किए हैं रिलेटेड टू एलिजिबिलिटी, क्वालिफिकेशन, आपका ग्रेजुएशन, एक्सपीरियंस, सभी फ्रेशर कैंडिडेट हूँ क्या एलिजिबल हूँ, सभी क्वेश्चंस को मैंने यहाँ पे कवर करने की कोशिश की है। स्टिल अगर आपकी कोई क्वेरी रह जाती है तो आप मेरे को रीच आउट कर सकते हो इन दी कमेंट सेक्शन, ठीक है। तो दोस्तों अब नेक्स्ट चीज ये है, हाँ एक क्वेरी यहाँ पे बनती है, सर मैं एलिजिबल हूँ, I am a law graduate, मैं लीगल के लिए भी एलिजिबल हूँ, मैं जर्नलिस्ट के लिए भी एलिजिबल हूँ, तो मैं किस स्ट्रीम के लिए भरूँ? तो चॉइस इज योर्स, आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को एनालाइज कीजिए, लेकिन आप जो है मैक्सिमम टू स्ट्रीम्स के लिए फॉर्म फिल कर सकते हैं। जी हाँ, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमारा सा, हमारा थोड़ा सा मिस हो गया था कि आप दो स्ट्रीम्स के लिए मैक्सिमम फिल कर सकते हैं, और वो फिल कैसे करना होगा, आपको दोनों स्ट्रीम्स के लिए सेपरेटली फॉर्म फिल करना होगा, एक ही फॉर्म से काम नहीं चलेगा, दोनों स्ट्रीम्स के लिए आपको सेपरेटली फॉर्म फिल करना पड़ेगा, दोनों की सेपरेट फीस जो कि one thousand rupees for general candidate है वो यहाँ पे पे करनी पड़ेगी। तो अगर आप सपोज लीगल एंड जनरल के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो आपको दोनों ही स्ट्रीम्स के लिए अलग से फॉर्म फिल करना पड़ेगा, ठीक है। So this is it guys. बाकी आ जाते हैं प्रिपरेशन रिलेटेड। तो प्रिपरेशन देखिए दोस्तों, मैं ऑलरेडी अभी एक वीडियो भी बनाया how to crack SEBI without any coaching. मैंने एक ऑनेस्ट वीडियो बनाया जिसमें बहुत सारे सोर्सेज मैंने जो फ्री सोर्सेज हैं, मेजॉरिटी ऑफ द सोर्सेज जो फ्री हैं उसमें मैंने सजेस्ट किया। आपको सिर्फ टाइप करना है how to crack SEBI without coaching by Veer sir, ये वीडियो आपको सर्च करना है, आपको कंप्लीट रिसोर्सेज मिल जाएंगी जिनसे आप तैयारी कर सकते हो। नेक्स्ट आते हैं कि adda247 इसमें आपकी कैसे हेल्प कर सकता है। तो दोस्तों वो मैं यहाँ पे आप लोगों के साथ बताना चाहता हूँ। हमारे डेडिकेटेड कोर्सेज भी हैं और अभी और भी हमारे कोर्सेज आने वाले हैं जिनका मैं सरप्राइज अभी रिवील नहीं करना चाहता, बट जो हमारे अभी एग्जिस्टिंग कोर्स हैं उनके बारे में मैं डेफिनेटली आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। तो दोस्तों हमारे यहाँ पे SEBI से रिलेटेड डेडिकेटेड कोर्सेज हैं। आपको क्या करना है, हमारे कोर्स सेक्शन में जाना है, SEBI में जाना है। तो यहाँ पे we are having a dedicated batch for the journalist stream, we have a dedicated batch for IT stream as well as legal stream. तीनों ही कोर्सेज हम यहाँ पे कवर कर रहे हैं। मैं यहाँ पे एक गूगल फॉर्म भी अटैच कर रहा हूँ दोस्तों। बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो इलेक्ट्रिकल स्ट्रीम के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। रिसर्च स्ट्रीम को सॉरी दोस्तों हम कवर नहीं करते as of now, maybe in the future we will cover that up, but इस साल हम कवर नहीं कर पाएंगे, I would be very honest here. लेकिन अगर आप इलेक्ट्रिकल स्ट्रीम के लिए तैयारी करना चाहते हो तो आपके लिए हम यहाँ पे गूगल फॉर्म अटैच करेंगे कमेंट सेक्शन में। अगर आप इलेक्ट्रिकल स्ट्रीम के कैंडिडेट हो तो उस फॉर्म को फिल कीजिए। Based on the responses within a day और two we will come up with a dedicated course. तो आपको यहाँ पे फॉर्म फिल करना जरूरी होता है। Pranshu Rastogi sir, I have done MBA in international business and retail management, should I apply for the research stream? It depends Pranshu कि आप किस स्ट्रीम के लिए अप्लाई करना चाहते हो, इट्स टोटली योर चॉइस। आप जर्नलिस्ट के लिए भी एलिजिबल हो, रिसर्च के लिए मुझे एक बार चेक करना पड़ेगा। तो दैट इज द थिंग. अगर आप देख लेते हैं, चलो देख लेते हैं रिसर्च स्ट्रीम के लिए आप एलिजिबल हो क्या, जल्दी से देख लेते हैं, क्योंकि रिसर्च स्ट्रीम की क्वालिफिकेशन हमने डिस्कस नहीं की थी। Masters degree, post graduate diploma in economics, business administration, ठीक है, econometrics, quantitative economics, financial economics, mathematical economics, business economics, agriculture economics, industrial economics, business analytics, masters degree और post graduate in finance, quantitative finance, mathematical quantitative, international finance, business finance, international and trade finance, project and infrastructure finance, agri.
तो अपनी क्वालिफिकेशन है international business and retail management. According to these I don't think कि we are fitting in any criteria. आप आई थिंक प्रांशु uh, एक बार गूगल के थ्रू ये चेक करो कि इनमें से किसी भी स्ट्रीम के इक्विवेलेंट अपना ग्रेजुएशन है कि नहीं है international business and retail management. अगर है तो you can fill it, otherwise you can directly fill with the directly fill for the journalist stream. आप डायरेक्टली जर्नलिस्ट स्ट्रीम के लिए भी फिल कर सकते हैं, ठीक है। तो coming back to the courses guys, ठीक है, तो these are the courses, लेकिन इनमें एनरोल करने के लिए डायरेक्टली ये जो प्राइस है ये पे नहीं करनी है। कोड आपकी स्क्रीन के सामने है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। As soon as you apply the code the prices will fall and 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 अगर आप ऐप के थ्रू बाय करते हो, जिसके बारे में मैंने स्टार्टिंग में बताया था, तो उससे आपको फर्दर डिस्काउंट मिलता है। जो डिस्काउंट यहाँ पे 77% है वो ऐप के थ्रू 78 हो जाता है, तो prices will be around 3000। So choice is your guys. Free sources चाहिए, बेस्ट सोर्सेज मैंने आपको बता रखी है, उन्हीं बेस्ट रिसोर्सेज से हम अपना कंटेंट बनाते हैं और आपके लिए प्रीवियस ईयर पीवाईक्यू को एनालाइज करके अपने कंटेंट को इंप्रोवाइज करके आपको प्रोवाइड करते हैं। तो चॉइस इज योर्स। अगर आप पेड कोर्सेज लेना चाहते हो पेड कोर्स ले सकते हो, अगर आप फ्री सोर्सेज लेना चाहते हो तो फ्री सोर्सेज के लिए भी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। बहुत सारी वीडियोस हमारी आने वाली है, बहुत सारा कंटेंट भी आने वाला है, तो just stay tune to our channel. बाकी कोई भी क्वेरी रह गई हो तो please post it in the comment section. आज के लिए इतना ही, मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद। आई होप आपकी सारी क्वेरीज मैंने इस वीडियो में आंसर की हूँ, कुछ रह गई तो do let me know in the comment section या फिर मेरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से जुड़ के मेरे से पूछ सकते हो। Bye bye, take care, have fun.